हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका मेंटोर ए के सिंह और आज आपको प्रीवियस ईयर का यानी कि प्रीवियस ईयर का जो शिक्षण पद्धति थी वो मिल जाएगा, यानी कि ये पेपर होगा 2013 का। तो ये आपको लास्ट पेपर मिल रहा है। आज आपका साइको भी ख़त्म हो चुका है, यानी कि साइको थ्योरी सेक्शन ख़त्म हो चुका है। वो चाहे टीजीटी के लिए हो, पीजीटी के लिए हो या फिर पीआरटी के लिए हो, सबके लिए ख़त्म हो चुका है। इसके बाद जो भी पीआरटी की तैयारी कर रहा है वो उनको पेपर मिलने शुरू हो जाएंगे, तो उनका पेपरों का भी ध्यान रखिए, क्योंकि पेपर ओल्ड पेपर आप करोगे तो पेपर से आपको पता रहेगा। तो चलिए समय व्यर्थ न करते हुए क्वेश्चन देखते हैं। सबसे पहला क्या क्वेश्चन कह रहा है, अपने विद्यार्थियों को ध्यान खींचने के लिए, यानी कि अपने विद्यार्थियों को ध्यान खींचने के लिए जो शिक्षक योग्य नहीं है तो वो क्या है, अपने शिक्षण विधि का मूल्यांकन करने में सुधार करना चाहिए, यानी कि ऑप्शन नंबर पहला कह रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर पहले आ जाएगी। नहीं की बात की तो इसलिए ध्यान रखना। चलिए क्वेश्चन नंबर 112 गया है, सूक्ष्म शिक्षण डैश के क्षेत्र में विद्यार्थियों के लिए उपयुक्त है। तो ये हो जाएगा सभी आ जाएगा, यानी कि केवल एक से प्लस टू निष्कर्ष प्राथमिक, यानी कि सारे आ जाएंगे, इसके ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 113 देखते हैं। 113 क्या है, विद्यार्थियों के चेहरों की अभिव्यक्ति संप्रेषण प्रक्रिया के किस तत्वों को संबंधित करते हैं? तो होता है संदेश, यानी कि ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा इसका आंसर। चलिए आज 40 क्वेश्चन करने हैं, तो यानी कि आज आपको पूरा पेपर करा के दूंगा, तो इसलिए थोड़ा सा मैं जल्दी जल्दी खींचूंगा वीडियो को, जिससे आपको सारे क्वेश्चन मिल। चलिए तो एक एक सौ चौदह देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा शिक्षण के सबसे वांछनीय है? तो ये है, इसका पढ़ने के लिए नियमित रूप से हो जाएगा, वह समय के कक्षा के आते ही निर्धारित ये हो जाएगा, नहीं होगा इसका सही बिल्कुल यहाँ है। वह जो अपने विषय को ठीक ठीक जानते हैं लेकिन विद्यार्थियों को काफ़ी अधिक सीखने की प्रेरित करते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका आंसर। भाई आपको बच्चे को मोटिवेट रखना है तो इसलिए इस तरह के कार्य करने होंगे। कोई व्यक्ति एक अच्छे शिक्षक हो सकता है यदि क्या हो सकता है, शिक्षण की रुचि को जानता है, ज्ञान को जानता हो, ये ध्यान रखना भाई। टीचर क्या होगा, अपने एक तो विषय में पूरा पारंगत हो, यानी कि उसे अपना विषय आता हो और बच्चों के साथ बच्चों के ज्ञान को, बच्चों के स्तर को समझने का, उसमें अनुभव करने का, सब चीज़ें उसमें इन्वॉल्व कर सके हो।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 116 क्या कह रहा है। 116 क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में से क्या अलग अलग कक्षाओं में विद्यार्थियों के समूह को विषय मांगी बनने का एक कारण नहीं है? तो नहीं है तो ये पूछेगा पिछली कक्षाओं में एक साथ रहना होना, रहा होना। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 117 देखते हैं। ब्लैक बोर्ड पर लिखने के उद्देश्य से शिक्षक के कौन सी विधि सही है? तो भाई ब्लैक बोर्ड पे जब लिखा जाता है तो वो होता है विद्यार्थी के समान एक प्रश्न रखना और फिर उसे के द्वारा बताए जाने वाले उत्तर को लिखना, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 118 क्या कह रहा है, शैक्षणिक परिप्रेक्षण का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो मुख्य उद्देश्य है शिक्षण और मूल्यांकन की क्रिया, यानी कार्यक्रमों के संचालन में स्कूल की सहायता करना, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 119 क्या कह रहा है, जब आप कक्षा में कई नए विषय को पढ़ाना आरंभ करते हैं तो सबसे महत्वपूर्ण एहतियात आप बरतेंगे। तो उसमें आप बरतेंगे विद्यार्थियों के बीच यह विच उत्पन्न करना कि वह कुछ पहले से जानते हैं, उन्हें नए विषयों के साथ तर्कसंगत यानी कि पूर्व ज्ञान से नए ज्ञान को जानना। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 120 देखते हैं। कोई व्याख्या सुनना होती है, यानी कि तो कोई व्याख्यान सुननी होती है तो क्या होता है, सूचना परक श्रवण, यानी कि श्रवण की बात आई तो यानी कि ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 121 देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा गुण एक अच्छे शिक्षक का लक्ष्य है? तो वो है विषय की गहन जानकारी, यानी कि मैंने अभी बताया था विषय की गहन जानकारी जो होगी वही होगा। क्वेश्चन नंबर 122 देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा सुझाव एक शिक्षक के लिए सबसे उपयुक्त है? तो सबसे उपयुक्त तो उसके लिए केवल वाला तो होगा ही नहीं, विद्यार्थी एक शिक्षक के प्रत्यक्ष समझ, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं, 123 देखते हैं। असरदार शिक्षण निम्नलिखित में से कौन से लक्ष्य नहीं दिखाती है? दिखाती है तो वो क्या है, उसमें अलग-अलग सांस्कृतिक पृष्ठभूमि के लोगों के बारे में समझ होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर 124 देखते हैं। 124 क्या है, निम्नलिखित में से क्या किसी व्यक्ति का गहन और प्रबल अध्ययन कहाँ जाता है? तो वो क्या आया था, केस स्टडी, यानी कि केस स्टडी, केस अध्ययन। चलिए क्वेश्चन नंबर 115 देखते हैं। विभेदात्मक अनुदेशन लागू करने वाले शिक्षक के द्वारा निम्नलिखित में से क्या किया जाने की संभावना सबसे ज़्यादा होती है? तो वो होती है विद्यार्थियों की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए एक अनुदेशन के 3 या 4 स्तर को महूल करना। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ छब्बीस देखते हैं। डैश में विद्यार्थियों के प्रदर्शन के लिए शिक्षकों और विद्यार्थियों की ज़िम्मेदारी ठहराना शामिल होता है, तो वो होता है उत्तरदायित्व, यानी कि उत्तरदायित्व की बात करें तो उत्तरदायित्व वाली जो बात कर रहा है। क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्ताईस देखते हैं। एक सौ सत्ताईस अगर निम्नलिखित में कि, किस एक को छोड़कर अन्य अप्रभावी शिक्षक के लक्ष्य हैं, तो वो है विद्यार्थियों के साथ करुणा और स्नेहपूर्ण व्यवहार। ठीक है, करना ही नहीं है कभी भी, याद रखना। क्वेश्चन नंबर 128 देखते हैं। भाषा विकास में मदद मिलती है जब माता-पिता और शिक्षक बच्चों के साथ बातचीत में सक्रिय रूप से शामिल होते हैं। बिल्कुल, माता-पिता को कभी भी बच्चे को अपने डिमोटिवेट नहीं करना है। अगर वो अच्छे काम में, भाई देखो गलत काम में लेके चलना है तो डांटना चाहिए। अगर बच्चा कुछ भी इन्वेंट कर रहा है, यानी कि आपको आगे बढ़ने की, वो आप चाहे वो आपके चीज़ में आपकी नज़र में आए या ना आए, अगर वो आगे बढ़ने के लिए प्रक्रिया कराए, मान लीजिए उस, उसका हॉबी है या फिर उसका दिल चाह रहा है कि मुझे पेंटिंग करना है, तो पेंटिंग करने दो। उसके राइटिंग का ऑप्शन है तो राइटिंग, बहुत से का यूट्यूब कैसे खोल लेगा तो यूट्यूब के चैनल, डांस करने का तो डांस करने दो भाई। उससे क्या होगा, बच्चे का जो एक तो मोटिवेशन बढ़ता रहेगा और मोटिवेशन के साथ साथ वो जो चीज़ें हैं उनको भी लेकर चलने की कोशिश करता रहेगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन से, निम्नलिखित में से क्या किसी कक्षा में सबसे उपयुक्त शिक्षण विधि है? तो वो है सभी विद्यार्थियों की ज़रूरतों को ध्यान में रखना, यानी कि ज़रूरतों को ध्यान में रखना और स्वतंत्र रखना, ये ध्यान रखना। क्वेश्चन नंबर 130 देखते हैं। प्रिंट मीडिया, इंटरनेट सर्फिंग आदि सीखने की प्रक्रिया में डैश के लिए विगणषण गवेषण है क्या है? तो वो है सीखने की समृद्धि। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर 131 देखते हैं। सीखने के हर दिन में काम में डैश की शामिल होना चाहिए, तो वो होता है एयर बी, क्षेत्रीय सर्वेक्षण और पुस्तकालय शोध, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 132 देखते हैं। अधिमान्यता, अधिमान्यता पाठ्यचर्या को डैश विकसित किया जाता जाना जरूरी होता है, तो वो होता है बड़ी संख्या में संस्थानों के लिए।
चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 132 देखते हैं। विद्यार्थी के विकास के लिए निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र महत्वपूर्ण माना जाता है? तो वो होता है सारे संज्ञानात्मक, भावनात्मक है और साइकोमोटर, सारे इंपॉर्टेंट है, तो यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर 134 देखते हैं। शिक्षक के व्यक्तित्व का निम्नलिखित में से किसके गुण विद्यार्थी के शिक्षक के नज़दीकी लाते हैं? तो वो है सहायता, भावना, माप, यानी कि सारे हो जाएंगे, ये सारे इंपॉर्टेंट है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना, सभी हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 135 देखते हैं। गलती करने वाले विद्यार्थी को ठीक करने के लिए निम्नलिखित में कौन से वंचित माना जाता है? तो वो होता है विचार विमर्श के माध्यम से परामर्श करना, माता पिता के निकट संपर्क रखना, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 136 देखते हैं। सभी विषय के प्रति प्रतिक्रियात्मक ग्रेड को अंकीय मानों को जोड़ना और ग्रेड के दिए गए विषय को संख्या में भाग में देना, तो ये हो जाएगा ग्रेड पॉइंट औसत। चलिए आगे चलते हैं। एनसीएफ 2005 का पूर्ण सही स्वरूप है, तो आपको पता ही है क्या है, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, याद रखना इसकी फुल फॉर्म। और अब आपसे एनईपी 2020 का फॉर्मूला पूछा जाएगा, ये फॉर्मूला याद रखना, जिसमें मैंने करा भी दिया है न्यू एजुकेशन पॉलिसी के ऊपर। दो वीडियो पड़ी है चैनल पर, दोनों को देखना चाहो दोनों को देख लो, जो अब वाली है उससे देखना है उससे देख लो। चलिए क्वेश्चन नंबर 138 देखते हैं। समावेशी शिक्षा, सॉरी समावेशी शिक्षा का उद्देश्य क्या है? तो समावेशी शिक्षा का उद्देश्य सीखने के कार्य का विस्तार और बाधाओं को न्यूनतम नजरिए, आचरण, शिक्षण विधि, पाठ्यक्रम विविधता, स्थानीय संस्कृति और सामाजिक, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा इसका डी, सारे हो जाएंगे इसके आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर 139 देखते हैं। निरंतर और व्यापक यानी सीसीई का के अनुसार व्यापक का अर्थ क्या है? तो व्यापक का अर्थ है विद्यार्थियों के विकास के शैक्षणिक के साथ साथ सह शैक्षणिक पहलू की निर्धारण, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। और ये याद रखना सीसीई कब आया? 2010 में। 2011 का पहला इनका सीसी होम बोर्ड टाइप था, जिसमें हम भी एक तरह से फंसे हुए थे। और ये लाने वाले कौन थे? कपिल सिब्बल जी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 140 से कह रहा है किसी बच्चे के सीखने के लिए प्रोत्साहित करने का सबसे बढ़िया तरीका क्या है? तो वो क्या है, उसे पहले ही जो उद्देश्य हैं उन्हें सही दिशा देना। यानी कि अगर बच्चा कोई, आपको वही भी बताया था, अगर वो गीत यानी कि डांसिंग में तो उसे अच्छी दिशा देना कि बच्चों आ, जो इनकी वीडियो देखो, ये कैसे स्टेप ले रहे हैं वो देखो, इन सर से मिलो उन सर से मिलो, तो इस तरह की जो चीज़ें हैं वो बताना। चलिए क्वेश्चन नंबर 141 क्या कह रहा है, व्यवस्थागत क्षेत्र में संबंधित भ्रमण करने के लिए क्या इंपॉर्टेंट है? तो विद्यार्थी के साथ शिक्षण हमेशा चाहिए, विद्यार्थी के मार्गदर्शन में गाइड होना चाहिए, स्कूल लौटने के दौरान अपने चर्चा करनी चाहिए। बिल्कुल सही बात है, सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, यानी कि हो जाएगा इसका डी। क्वेश्चन नंबर 142 देखते हैं, बच्चे आप बच्चों के पाठ रुचियों के का पता लगाना चाहते हैं और उसके प्रयोजन के लिए अलग-अलग अपने क्षेत्रों का अलग-अलग आयु वर्ग के बच्चों को प्रतिनिधित्व प्रतिचर्चा चुनेंगे, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा एक तरह से प्रतिनिधि समूह के केस स्टडी की बात कर रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 143 देखते हैं, डाल्टन योजना नामक शिक्षण विधि एक शैक्षणिक संहिता में एक सफल प्रयोजन के रूप में वर्णित किया गया है, यह डैश संबंधित है। तो भाई ये संबंधित है डैश से, तो डैश संबंधित के आंसर इसका विद्यार्थी को अपने खुद की पहल के माध्यम से आसपास की परिस्थितियों और व्यक्तियों से अपने आप सीखने की बात करें, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर 144 देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा निर्धारण प्रयुक्त प्रश्न की एक किस्म नहीं है? तो ये क्या हो जाएगा, देखिए इसका आंसर आपके सामने बिल्कुल है, तो देखिए देखिए इसका आंसर होगा लघु उत्तर कैसे, यानी कि ऑप्शन नंबर एक मिनट, हाँ तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या कह रहा है 145 कह रहा है कक्षा में प्रभावी तरीके से अनुसु-, अनुशासन किस प्रकार ये बनाए रखता है? तो वो है एक ऐसे क्रियाकलाप की व्यवस्था करके जो विद्यार्थी की आवश्यकता और रुचि के अनुरूप। भाई मारना पीटना नहीं होता, आप उनको ऐसे कार्य में या तो व्यस्त कर दो या फिर उनकी जो रुचि है उस तरह के कार्य को लेके चलकर शिक्षा दीजिए, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 146 देखते हैं, यदि आप स्कूली बच्चे के लिए एक किताब लिखने की योजना बना रहे हैं तो निम्नलिखित में कौन से मुख्य बात होगी? तो उसमें तर्क संगत रूप से विषय का संपूर्ण क्षेत्र चाहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर 147 देखते हैं, एक शिक्षक प्रभावशाली संप्रेषण बनाना चाहता है यदि जो पढ़ रहा है विद्यार्थी को उसे अर्थ के साथ समझने में मदद हो, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं 148 देखते हैं, उच्च शिक्षा में शिक्षण का अर्थ होता है, तो वो शिक्षण का अर्थ होता है कैसे सीखना, इसमें विद्यार्थी की मदद करना है, यानी कैसे सीखना इसमें विद्यार्थी की मदद करनी है। चलिए क्वेश्चन नंबर 149 देखते हैं, यदि आपकी कक्षा में अधिकांश विद्यार्थी कमजोर हैं तो क्या करेंगे? आपको बुद्धिमान विद्यार्थियों को थोड़ा अतिरिक्त मार्गदर्शन देते हुए अपने पढ़ाने की गति धीमी रखना। चलिए क्वेश्चन नंबर लास्ट देखते हैं 150, कक्षा में एक शिक्षक को अपनी आवाज़ तीव्रता कैसी रखनी चाहिए? पर्याप्त ऊंची रखनी चाहिए, यानी कि इस तरह रखनी चाहिए, यानी कि ये है क्लास और लास्ट बच्चे तक सुनाई दे और जो फर्स्ट बच्चे है उसे भी सुनाई दे, यानी कि लास्ट बच्चे और फर्स्ट बच्चे में ये ना हो कि आपको एक भी वर्ड का डिफरेंस हो जाए और बच्चे को वॉइस लगे अननेसेसरी, यानी कि वॉइस को उतार चढ़ाव में रखते रहना है, वॉइस को क्या नाम एक तरह से करकरारी में भी रखना और ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं रखना, यानी कि नॉर्मल वे में आवाज़ को लेके चलना है। ठीक है बच्चों, ये हो गए आपके आज ओल्ड पेपर हो गया, यानी कि 2013 का पेपर था और ये 2013 में आपको ये पेपर हो गया है कंप्लीट। अब अब इसको क्या करना है, यानी कि आपके पास 18 का साइको आ चुका है, हमारे पास 15 और 13 साइको तो आपका कंप्लीट हो गया। यहाँ से थ्योरी सेक्शन मैंने ज़्यादातर कंप्लीट करा दिया है, वो कंप्लीट हो गया, यानी कि आपकी कितने नंबर 40 और कितने नंबर का थ्योरी है बताइए जल्दी, 100 का है 80 का है, यानी कि आपका जो एक पार्ट है वो कंप्लीट हो चु-, दो पार्ट आपके कंप्लीट हो चुके हैं। अब आपको रीजनिंग पीजनिंग वो आपके हाथ में है। ठीक है बच्चों, चलिए समय व्यर्थ नहीं करते। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और आपके साइको का टॉपिक भी कंप्लीट हो गया, पेपर भी कंप्लीट हो गया। अब आपको पेपर और साइको दोनों देखकर अपना कल का दिन आपको क्या करना है, टिप्स के लिए रखना है। टिप्स आपको मैं दे दूंगा, जो जो चीज़ें जैसे कैसे तुक्का लगाना है, किस तरह से लेके चलना है, किस तरह से पहले कौन से क्वेश्चन करने हैं, वो सब चीज़ें आपको हम बता कर परसों आपका पेपर है तो आप अपना ध्यान रखें। ठीक है बच्चों, आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद लाइक करें, शेयर करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो। भाई चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं करते, वीडियो देखते हो, ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब करो यार, जिससे हमारा मोटिवेशन बनता रहे। ठीक है बच्चों, thank you.